नमस्कार मैं विकास सिंग और आप देख रहे हैं एक निउस 24 इस वक्त की बड़ी ख़बर निकल कर सामने आ रही है बीजेपी के और से बिहार के डिप टी सीएम किसे बनाया जाएगा ये साफ हो गया है और इस वक्त हमारे समात दाता हो हमारे साथ फोन लाइन पर जुरे हु बढ़े साथ बिधान सबात के सदस्यों वह एक एक करके राजबहन पहुंच रहे हैं और भारजनता पार्टी के दो डिप्टी सीएम जो लगाए गया से कयास की दो डिप्टी सीएम होंगे समरार चोधरी और बिजय सिन्ना दो डिप्टी सीएम होंगे और अभी सब का समरार चोधरी को मिल सकता है और बिजय सिन्ना ये किलियर हो चुका है गिप्टी सीएम समरार चोधरी और सबसे बड़ी बात ये है कि एक जो कि पर आप बहुत है और भारते अंधा पाठी का होगा और इस स्पीकर का भी ये नहीं हुआ है कि कोई स्पीकर होंगे लेकिन एक होंगे यह होंगे लेकिन डिजेपी का जो अला कमान जो दिल्ली का नेत्रित है उन्होरे वहां से शिक्स किया था जो समरार तोद्री को दिल्ली बुलाए गई थी और वहां पे ही यह जो पगड़ी वाला जो था कि हम पगड़ी तभी उतारेंगे जब निटीज कुमार को मु सिनेत्रित हैं उनको समझाया गया और समधा भुजहाय को वापत बिहार पत्ना भेदा गया और अभी एक करके टितने भी बिधान सवाग के सदक से हैं सारे यहां पहुंचे रहे हैं राजटबान पहुंचरे अके करके और यह अधिक बड़ेधान समारोय का है जो अहे जाएगा भाज़न नदापार्णा अधियात ही आंगे सब्सक्राइब की सब्सक्राइब करें, लेकिन ये दोनों जोड़ी को हटा कर अब जो आरजटी के साथ पर जो अलायंस क्या था, उसके बास जो एलायंस इस वार्ज़ंदापादी के साथ हो रही है, तो क्या इस पर साफ हो गया है कि digital को डिव टीसीन हागा कि कुछ देर पहले कुछ दिर पहले तक सुशिल मोधी का भी नाम निकल कर सामने आ रहा था मुरेथा बाने हुए है और मज़ूरी कर रहे हैं तभी हम यह मुरेथा उतारेंगे जब निटी पुमार को गदी से नीचे उतारेंगे लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि उन्हें जब दिल्ली बुलाया गया दिल्ली जब मीटिंग हुई विनो तावरे के नेत्रित में भरजनता पाते कि जो दिल्ली के सिर्फ नेत्रित है देशके जेपी नड़ा हो चैगरी मंत्री अमीस्ता उन्हें समझा गुजा थे क्योंकि सामने लोकसभा चुनो है लोकसभा चुनो में मादर तीन मेहना बचा हुआ है दो में दो मेहना बचा हुआ है मार्चना चीटा लागू है अप्रिल में चुनो है इसको लेकर भरजनता पार्टी नहीं चाह रही है कि हमें सिट का नुकसान हो चालिस लोकसभा का सीथ है उसम तो क्या हो आपे समराठ चौधरी बिजय सिन्हा भी पहुंचे हुए राजभावन तो क्या है वह राजभावन का रूप कर चुके हैं राजभावन एक एक करके गारी गूस रही है सारे स्कॉट काफिला यहां पर भारजभावन पार्टी के एक करके गारी इंट्री कर रही है जी बहुत बहुत धन्यवाद यह एहम जनकारी देने के लिए तो इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं कि बिहार में दो डिप्टी सियम बनने जा रहे हैं जिस तरीके से सुशील मोदी का नाम आगे आ रहा था कि शुशील मोदी जो है वो बिहार के डिप्टी सियम हो सकते हैं तो उन्हें डिप्टी सियम नहीं बनाया जाएगा समराठ चौधरी और बिजय सिनहा का नाम अब साफ हो गया है कि बिहार के दो नए डिप्टी सियम यानि कि समराठ चौधरी और बिजय सिनहा नितीज कुमार के साथ मिलकर बिहार को आगे बरहाने का काम करेंगे CM नितीज कुमार आज 3-4 के बीच में CM पत का शपत लेंगे तो साथ ही साथ समराट चौदरी और बिजय सिनहा भी डिप्टी CM का स्पत लेते हुए आपको नजर आएंगे हम आपको बड़ी जानकारी दे रहे हैं बड़ी खबर बिहार की सियासत से बिहार की सियासत में BJP के दो डिप्टी CM बनाए जाएंगे स्पीकर भी BJP का ही होगा डिप्टी CM का नाम अब साफ हो गया है समराट चौदरी और बिजय सिनहा डिप्टी CM होंगे CM नितीज के साथ मिलकर काम करेंगे देखने वाली बात होगी कि आज साम के समय समराट चौदरी और बिजय सिनहा और समराट चौदरी शपत ले सकते हैं CM नितीज के साथ इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं बिहार की सियासत से जुरी हुई कि आज सरकार गिर चुकी है और साथ ही साथ साम को तीन से चार के बीच में फिर से CM नितीज कुमार सबत लेंगे और अपनी नई सरकार बनाएंगे BJP के साथ मिलकर ये सरकार बिहार की विकास के लिए आगे बढ़ेगी लेकिन जिस तरीके से सरकार गिरी जिसका सब को संदेथ था वही हुआ और CM नितीज कुमार ने साफ कर दिया कि गटबंधन में सब ठीक नहीं था बिहार में सब ठीक नहीं था और यही कारण रहा कि मुझे इस्तीफा देना परा लेकिन जिस तरीके से कयाशों का दौर लगाया जा रहा था कि सुसील मोदी डिप्टी सी एम बनाए जा सकते हैं तो उनका नाम अब साफ नहीं हुआ और नाम निकल कर दो नए नाम आ गए समराठ चौधरी और विजय सिनहा का मोहर लग चुकी है समराठ चौधरी और विजय सिनहा बिहार के डिप्टी सी एम बनाए जाएंगे झाल